I welcome you all to Let's Crack UPSC CSE. So आज काफ़ी सारे topics हैं, तो these are the topics that we are going to discuss. First is about IPCC on multiple hazard, ये टॉपिक आपका एनवायरनमेंट का बन जाता है। Next is about the legal side, जो Russia का अटैक है उससे कई सारे आस्पेक्ट आपके अराइज हो रहे हैं। पहले आर टू पी कंसेप्ट है और दूसरे कई सारे articles हैं वो डिस्कस करेंगे। नया एरिया है, नई चीज़ें हैं जो इसमें चर्चा की गई हैं, तो इसमें राइट टू प्रोटेक्शन वाला भी एक क्लॉज है वो अराइज हो जाता है, तो आर टू पी के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। फिर ये साइबर सिक्योरिटी का टॉपिक आ जाता है, जी एस पेपर थ्री का टॉपिक है। फिर आपका ई सी जी या ECGC है, ये इकोनॉमी का टॉपिक आपका बनता है। Deocha Pachami coal block controversy है, this is also very important, ये टॉपिक आपका इन जनरल जी एस पेपर टू के अंदर फ्रेम हो जाता है। Millennium Challenge Corporation compact Nepal और यूएस के बीच में, दिस इज ऑल्सो important. ये आईआर का टॉपिक आपका बन जाता है, आईआर और इकोनॉमी को लिंक करके यहाँ पे प्रश्न बन जाते हैं। फिर आपका Finlandisation क्या का जो कंसेप्ट है, सो ये भी टॉपिक एक आईआर का टॉपिक आपका बन जाता है। तो these are the topics that we are going to discuss. काफ़ी सारे topics हैं आज की अगर बात किया जाए, खासतौर से ये दो मेजर topics आज नए topics हैं जो कि हम लोग डिस्कस करेंगे, Deocha Pachami coal block controversy और Millennium Challenge Corporation compact between Nepal and US. और तीसरा पॉइंट ये भी नया है, that is Finlandisation, इस टर्म का क्या मतलब होता है। तो ये तीन topics हैं that we are going to discuss. So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. आप IAS की तैयारी कर रहे हैं अनअकैडमी में, आप मुझसे जुड़ सकते हैं। Fast track course on current affairs for prelims 2022, ये कोर्स आपका लॉन्च हो चुका है, use the code S P L I V E. और एक कोर्स और लॉन्च हो रहा है बिपिन चंद्रा के ऊपर। Both the courses are presented by me, तो आप उसका हिस्सा बन सकते हैं। So you have to use this code S P L I V और आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो अभी ग्रेट ऑफर्स भी हैं। सो, यहाँ पे free six month extension on subscription of one year, अगर आप वन ईयर का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो सिक्स मंथ आपको इसमें फ्री है। Again you have to use the code S P L I V, तो फर्दर ऑफ के लिए आपको टेन परसेंट जो है उसमें you can use the code S P L I V without any space. तो इस कोड का इस्तेमाल करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। कॉम्बो सब्सक्रिप्शन मतलब आप जी एस और जो ऑप्शनल है, तो एग्रीकल्चर ऑप्शनल के लिए आप मुझसे जुड़ सकते हैं। देखो ऑप्शनल के लिए आपको क्या करना है, आपको जाके अनअकैडमी में, जैसे आप सिर्फ ऑप्शनल करना चाहते हो, गए अनअकैडमी के अंदर ऑप्शनल वाला सब्सक्रिप्शन लिया, तो फिर एग्रीकल्चर का जो ऑप्शनल अगर आपको करना है तो उसमें आपको बैच टू का कोर्स पूरा देखना है और एडवांस कोर्स का पूरा देखना है। ये दोनों चीज़ें देख के आपको पूरा जो एग्रीकल्चर ऑप्शनल है वो कंप्लीट हो जाएगा। जो जो गाइडलाइंस उसमें क्लास के दौरान दी गई उसको फॉलो करना है। सो एटीन मंथ का सब्सक्रिप्शन है, तो ये प्लस फर्दर आपका टेन परसेंट का डिस्काउंट है, use the code S P L I V और अब इसका आप हिस्सा बन सकते हैं। तो इसमें जी एस और ऑप्शनल General Studies के सारे सब्जेक्ट और ऑप्शनल दोनों इंक्लूडेड हैं। टेस्ट सीरीज़ आप सेपरेटली कर सकते हो चाहो तो, अट्ठाईस टेस्ट है, फिफ्टी सिक्स टेस्ट है वन ईयर, और ये तो यहाँ भी आप कोड यूज़ कर सकते हो, that is S P L I V E. तो जो भी बेनिफिट अवेल करने के लिए you have to use the code, this code. तो जब आप ज्वाइन करते हैं तो ये जितने भी बैच कोर्सेस हैं उनको आप एक्सेस कर सकते हैं।
फ्री मेगा टेस्ट सीरीज़ है UPSC CSE के लिए, जैसे हिंदू प्रैक्टिस क्विज़ है, ये हर वेनसडे को साढ़े दस बजे होता है, तो उसका आप हिस्सा बन सकता है। सो लेट्स स्टार्ट, शुरू करते हैं। सो, पहला जो टॉपिक है, first topic is IPCC warn of multiple climate hazards. So this is the first topic. तो यहाँ पे अब इस डेटा को आप बहुत जगहों पे इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे इंडियन स्टेट्स के बारे में इसने कई सारे पॉइंट्स हाईलाइट किए हैं। साथ में जैसे एनवायरनमेंट से रिलेटेड या जो कंसेप्ट है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो चीज़ें इमर्ज होती हैं, तो वहाँ पे भी इस डेटा का कई जगहों पे जो इस्तेमाल है वो हो, आप कर सकते हैं। ठीक है, सो यहाँ देखा जाए अगर the world faces unavoidable multiple climate hazards, बहुत तरीके के जो मल्टीपल क्लाइमेट हैजार्ड्स हैं नेक्स्ट टू डिकेड्स में फेस करना पड़ेगा, क्योंकि टेम्परेचर ओवरऑल जो प्री इंडस्ट्रियल लेवल है उससे 1.5 डिग्री सेल्सियस आपका कंटिन्यूसली इंक्रीज़ हो रहा है। सो, अगर ये uh, जो टेम्परेचर है कंटिन्यूसली इंक्रीज़ हो रहा है तो इसका जो इम्पैक्ट है, बहुत सारे ऐसे इम्पैक्ट होंगे दैट विल बी इरिवर्सिबल। जो भी इम्पैक्ट होंगे वो परमानेंट इम्पैक्ट आपके हो सकते हैं। तो ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है, क्लाइमेट चेंज आपका हो रहा है, इंटेंस जो इवेंट्स हैं, वेदर इवेंट्स हैं, क्लाइमेट इवेंट्स हैं, वो देखने को मिल रहा है। तो और इससे जो नेगेटिव इम्पैक्ट है या ओवरऑल जो डिज़ास्टर है वो तो कॉज हो ही रहा है, प्रकृति भी इम्पैक्ट हो रही है और जो लोग हैं वो भी आपका वी कैन से इम्पैक्ट हो रहा है। Some development and adaptation efforts have reduced vulnerability. Although कुछ जो डेवलपमेंट है हुए हैं, जो कुछ एफर्ट्स uh, किए गए हैं एडाप्टेशन से रिलेटेड, उससे जो वनरेबिलिटी है दैट हैज़ रिड्यूस। इंडिया की बात किया जाए तो जैसे लखनऊ और पट, पटना है, यहाँ पे ये जो सिटीज़ हैं to reach a wet bulb temperature लगभग थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर, तो ये ऑन एन एवरेज होगा। मे बी जब बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो ये टेम्परेचर और अधिक आपका इंक्रीज़ हो सकता है। भुवनेश्वर, चेन्नई, मुंबई, इंदौर, अहमदाबाद, ये क्या है, एट रिस्क हैं। मतलब यहाँ भी जो ये टेम्परेचर है थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस का, जिसे हम वेट बल्ब टेम्परेचर कहते हैं, वेट बल्ब टेम्परेचर। तो ये जो वेट बल्ब टेम्परेचर है थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस का, दो स्टेट्स हैं लखनऊ और पटना, जहाँ पे ऑलरेडी देखने को मिल रहा है कि इतना टेम्परेचर आपका बढ़ गया है। और भुवनेश्वर, चेन्नई, मुंबई और इंदौर और अहमदाबाद ये आ, रीच कर जाएंगे थर्टी टू से थर्टी फोर डिग्री सेल्सियस सेल्सियस तक टेम्परेचर हो गया। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, वेस्ट बंगाल, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब, ये जो है दे विल बी मोस्ट, ये मोस्ट सीवियरली अफेक्टेड है। uh, अगर एमिशन कंटिन्यूस बेसिस पर इंक्रीज होता है तो यहाँ भी by the end of the century ये 35 डिग्री सेल्सियस का जो वेट बल्ब जो टेम्परेचर जिसे कहा जा रहा है वहाँ तक रीच कर जाएगा। तो ओवरऑल अगर टेम्परेचर इस तरीके से बढ़ता है तो वहाँ का पूरा का पूरा इकोसिस्टम भी इम्पैक्ट होता है, Overall because concretization of urban space काफ़ी अधिक हो गया, रोड्स हैं, बिल्डिंग्स हैं, ये सब चीज़ें, तो अर्बन हीट आइलैंड्स का फॉर्मेशन आपका होगा, तो इसके काफ़ी निगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकते हैं। तो जब भी हम अर्बनाइजेशन की बात करें, अर्बनाइजेशन कोई टॉपिक है तो उसमें ये जो बदलाव हो रहा है, जो वेट बल्ब टेम्परेचर तक रीच करने की बात है, तो वो टेम्परेचर तक अगर रीच करता है तो काफ़ी सारे नेगेटिव इम्पैक्ट्स आपके पड़ेंगे। नेक्स्ट देखते हैं debunking Russia's international law justifications. अब देखो यहाँ पे हमें कुछ चीज़ें देखनी है, जैसे कुछ आर्टिकल्स हैं, रशिया ने कहा है कि हम जो अटैक हमने किया है उसके पीछे ये ये पॉइंट्स हैं, तो वो टॉपिक्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो इससे टॉपिक्स आपको निकालने पड़ेंगे, पूरे जो कंटेंट है सारा कंटेंट आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। जैसे इससे पहले जो टॉपिक आपका निकल आता है R two P, R two P के बारे में हमें जानना है, प्लस कुछ आर्टिकल्स इसमें मेंशनड है, जैसे article fifty one, this is article fifty one U N charter का, तो ये this is also very important. तो दो तीन चीज़ें हैं जो ध्यान में रखना है। तो ये जो जब तक ये पूरा चलता रहेगा, जैसे रशिया और यूक्रेन का जो कन्फ्लिक्ट है, इसको आपको अलग से एक I R वाले जो नोट्स आप बना रहे हो तो उसमें ये सेक्शन क्रिएट कर लो। इसमें बहुत सारे इकोनॉमिक लेवल पे, इंटरनेशनल लॉ के लेवल पे और कई कंसेप्ट्स आपके आते रहेंगे, इमर्ज होते रहेंगे, जिसे हमें पता होना चाहिए। तो वो आप साथ में नोट करोगे, बाद में रिवीजन काफ़ी आसान हो जाएगा जब आप पढ़ोगे, so revision will also be easy. अच्छा, फाइव एम सीरीज़ जैसे मैंने आपको बताया है, अब फाइव एम सीरीज़ का पीडीएफ मैं आपसे डायरेक्ट शेयर कर देता हूँ, ठीक है। ग्रुप में जो टारगेट UPSC मेंस है या Saurabh Pandey unacademy का जो टेलीग्राम चैनल है, तो उसमें आपको डायरेक्ट पीडीएफ मिल जाएगा। तो उस पीडीएफ को डाउनलोड करना, उन क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हैं खुद से, प्रॉपर आंसर्स है, सब कुछ है, तो आप उसको आप सॉल्व कर लें। फरवरी का जो कंपाइलेशन है मैंने ऑलरेडी आपसे शेयर कर दिया है, तो इस तरीके से करना है। तो फाइव एम सीरीज़ के जो क्वेश्चंस टॉपिक्स हैं प्रॉपर तरीके से आपको मिलेंगे, तो आप उसको खुद से डाउनलोड करके और अपना उसको रीड कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। उस कंपाइलेशन मैंने दिसंबर, जनवरी, फरवरी तीनों का कंपाइलेशन मैंने आपसे शेयर किया हुआ है। इस बार अभी कल फरवरी का कंपाइलेशन फाइव एम सीरीज़ का वो I have already shared with you, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब देखो international law justifications, international law, अब इसमें कई टॉपिक्स आपके अराइज होते हैं। तो आ, पहली चीज़ तो क्या है, रशिया ने कहा कि जो स्टेटहुड है डोनेट्स्क और लुहांस्क का, सो यहाँ पे जब उसने किसी भी देश के दूसरे स्टेट को अगर उसने रिकॉग्नाइज कर दिया तो रशिया ने वायलेट किया है इस आर्टिकल को, यूएन चार्टर के इस आर्टिकल को, article two four of the UN charter. तो देखो जब इंटरनेशनल लॉ या रेलिवेंस की बात की जाती है तो ये सब चीज़ें आप हाईलाइट कर सकते हो। फिर उसके बाद आर्टिकल 51 की बात की गई, यहाँ पे जो आर्टिकल 51 है, इस आर्टिकल 51 के तहत ये राइट प्रोवाइड करता है इंडिविजुअल को या ग्रुप ऑफ कंट्रीज़ को for a collective defence mechanism, अगर कोई देश उन पर अटैक कर दे। तो यहाँ पे आ, जो रशिया है, रशिया ने आर्टिकल 51 को हाईलाइट किया है कि देखो ये जो आर्टिकल 51 है यूएन चार्टर का, इस वजह से हमने अटैक किया। इसका मतलब ये था कि उसने कहा कि देखो यूक्रेन से हमें बहुत थ्रेट जो है वो फेस करना पड़ रहा था और क्योंकि हम बहुत सारा थ्रेट फेस कर रहे थे इस वजह से हमने अटैक कैरी आउट किया। अब ये भी पॉसिबिलिटी है कि यूक्रेन, जैसे अब यूक्रेन ने एप्लीकेशन भरा है यूरोपियन यूनियन का पार्ट बनने के लिए, धीरे धीरे हो सकता है वो नाटो का भी हिस्सा बन जाए, तो वो फिर एक बहुत टेंशन की बात हो जाएगी रशिया के लिए। अब रशिया उसको कैसे रिस्पॉन्ड करता है वो सोचने वाली बात हो सकती है। सो दूसरा कहा गया कि right to collective defence under article 51 exist only for states. States का मतलब जैसे दो कंट्रीज़ के बीच में है। अब डोनेट्स्क और लुहांस्क तो ये स्टेट सही नहीं अंडर इंटरनेशनल लॉ, वो तो यूक्रेन का हिस्सा थे। तो पहले आपने डिक्लेयर किया कि देखो डोनेट्स्क और लुहांस्क हमारे हैं, और उसके बाद उसको इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया और फिर कह दिया देखो थ्रेट हम फेस कर रहे हैं। ऑल्दो थ्रेट के कई मायने हैं, लेकिन ये भी एक पॉइंट बन जाता है। फिर रोम स्टैट्यूट है, ये जो रोम स्टैट्यूट बेसिकली इसमें आर्टिकल एट बी है, तो ये जो आर्टिकल है जिसे रोम स्टैट्यूट है इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट से रिलेटेड है। So there is a difference between International Court of Justice and International Criminal Court, दोनों के बीच का अंतर है। सो, ये थोड़ा सा आपको याद रखना है, International Court of Justice and International Criminal Court, ये दो कोर्ट्स के बारे में इनके दो जो डिफरेंस है वो आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे दोनों ही, अगर जो भी आईसीसी जिसे हम कहते हैं, तो ये अपना ज्यूरिडिक्शन एक्सरसाइज तभी कर सकता है जैसे कोई भी एग्रेसर है, एग्रेसर यहाँ पे जैसे रशिया एक एग्रेसर के रूप में है, सो यहाँ पे एन एक्ट ऑफ एग्रेशन, इसका मतलब है कि अगर आप किसी भी देश के सोवरेनिटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी या उसका जो पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस है उसको कॉम्प्रोमाइज़ करते हो, सोवरेनिटी हो गया, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी हो गया, टेरिटरी आपने डोनेट्स्क और लुहांस्क को उसको आपने जो है आपने एक इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया, या political independence of another state की जब हम बात करते हैं, तो ये जब ये जब कॉम्प्रोमाइज़ होता है तो उसमें इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट एक्ट कर सकता है, आईसीसी एक्ट कर सकता है। रोम स्टैट्यूट के तहत ये आईसीसी का गठन भी किया गया, लेकिन इसमें एग्री करना पड़ेगा दोनों को, यूक्रेन और रशिया दोनों को। तो यहाँ पे दोनों ही आईसीसी का हिस्सा नहीं है, इसलिए आईसीसी इसमें या इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट इसमें इंटरफेयर नहीं कर सकता है। ये एक एंगल आपका अराइज होता है। दूसरा जो कंसेप्ट आता है वो राइट टू प्रोटेक्शन का है, सॉरी रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट का है, रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट जिसे are to P हम कहते हैं। सो यहाँ पे इस डॉक्ट्रिन को भी इन्वोक किया गया। सो ये डॉक्ट्रिन ऑफ ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन जिसे रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट हम कहते हैं। इसमें इसे सिंपल सी बात यह है कि जैसे कोई भी देश है और उस देश में किसी ने अटैक कर दिया या जो भी वहाँ पे ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है तो उसके लिए कोई दूसरा देश मदद कर सकता है। जैसे लीबिया के अंदर जो नाटो ने इंटरफेयर किया था उसमें R R two P responsibility to protect का जो क्लॉज है उसका उसने यूज़ कर लिया था। तो लीबिया के अंदर उसने कहा कि देखो यहाँ पे काफ़ी सारे जो लोग हैं वो बहुत सारी चीज़ें इम्पैक्ट हो रहे हैं, तो हमारी जिम्मेदारी है इसको प्रोटेक्ट करने की, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट वाला क्लॉज सामने लेकर आ गए। तो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट पॉपुलेशन है, तो कोई भी पॉपुलेशन मान लो किसी देश में genocide, war crime, crime against humanity, ethnic cleansing, ये सब चीज़ें अगर फेस कर रहे हैं तो ये ये आपका इन्वोक किया जा सकता है। और UN world summit outcome document 2005 के अंदर इसको डिफाइन किया गया है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट बेसिकली क्या है, शॉर्ट में से आर टू बी भी वी ऑल्सो कॉल it. तो यहाँ पे अगर uh, अगर uh, कई इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन नहीं सक्सेसफुल होते हैं और ऐसे जो ऐसे जीनोसाइड, वॉर क्राइम और क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी या एथनिक क्लींसिंग, तो वहाँ पे कई कंट्रीज आके आके मदद कर सकती है। जैसे कई सारे ऐसे एट्रॉसिटीज़ हुई रवांडा में या फिर यूगोस्लाविया के अंदर, तो ये ऑलरेडी आपका हुआ है। तो International Committee on Intervention in State Sovereignty developed the concept of responsibility to protection during 2001 और फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट 2005 के अंदर पूरे यूनानिमसली अडॉप्ट भी किया गया। तो इसमें दो क्लॉज हैं, इसमें वर्ल्ड समिट आउटकम डॉक्यूमेंट में 138 क्लॉज और 139 क्लॉज जो कि रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट को डिफाइन करते हैं। हर एक जो इंडिविजुअल स्टेट है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने पॉपुलेशन को genocide, war crime, ethnic cleansing और क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी से प्रोटेक्ट कर सकता है। और ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इस रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत अगर ज़रूरत पड़ती है तो इंटरनेशनल कम्युनिटी भी उस स्टेट को अप, उस स्टेट की मदद कर सकती है और वो भी इंटरनेशनल कम्युनिटी भी अपने इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्सरसाइज कर सकती है और यूनाइटेड नेशन के द्वारा भी मदद आपका किया जा सकता है। इवन जो यूनाइटेड नेशन की मदद भी की जा सकती है in establishing early warning capability. फिर जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है through United Nation also has the responsibility to use कई सारे डिप्लोमेटिक, ह्यूमैनिटेरियन और दूसरे पीसफुल मीन्स भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं जिससे कि किसी भी कंट्री के अंदर जीनोसाइड, वॉर क्राइम या एथनिक जो क्लींजिंग है या क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी है उसको रोका जा सके। तो वर्ल्ड समिट आउटकम जो डॉक्यूमेंट है उसमें ये दो क्लॉज है, एक 138 है और एक 139 है। तो दोनों 138 और 139 क्लॉज के अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट को आपका डिफाइन किया गया। तो इस पूरे आर्टिकल के अंदर आपको ये दो चीज़ें, ये कुछ चीज़ें ध्यान में रखना, लाइन टू लाइन रीड नहीं करनी है कि आप कहानी सुन रहे हो, आर्गूमेंट चल रहा है कि वो सही है वो गलत है, ये सब में आपको नहीं जाना है, ठीक है। आर्गूमेंट्स सही गलत वाली चीज़ें इस डिबेट में आपको नहीं जाना है। तो यहाँ पे देखो Reporting साइबर अटैक्स की बात की जाए, Reporting cyber attack ये ये भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है साइबर सिक्योरिटी के कंटेक्स्ट में देखा जाए तो क्लॉज 25 डेटा प्रोटेक्शन बिल 2021 के तहत इसके अकॉर्डिंग जो डेटा है वो डेटा रिपोर्ट करना, एनी कोई भी कोई भी पर्सनल या नॉन पर्सनल डेटा का अगर ब्रीच होता है तो इस बिल के तहत डेटा प्रोटेक्शन बिल टू 2020 उसको रिपोर्ट करना जरूरी है। सो, कोई भी इंसिडेंस है उसको रिपोर्ट करना, जैसे किसी कंपनी के अंदर कोई अटैक हो गया, cyber attack, तो कंपनीज भी हेजिटेट करती हैं बताने में। क्यों बताने में उनको लगता है कि उनका रेपुटेशन डाउन हो जाएगा। तो यहाँ पे जो क्लॉज 25 है वो साफ साफ कहता है कि कोई भी अगर पर्सनल या फिर नॉन पर्सनल डेटा ब्रीच होता है सो विद इन 72 आवर्स जो इंसिडेंस है उस इंसिडेंस को इन्फॉर्म आपका ठीक है इन्फॉर्म करना है। इवन जो गोल्डन स्टैंडर्ड है फॉर डेटा प्रोटेक्शन, जिसे हम European Union general data protection regulation EU GDPR भी कहते हैं, तो इसमें भी ऑलरेडी ऑलरेडी ये चीज़ हाईलाइटेड है कि जिससे देखो कोई भी अगर वायलेशन होता है किसी भी जगह पे, किसी कंपनी में या कहीं भी जहाँ भी डेटा ब्रीच होता है, तो उसको अगर हम हाईलाइट ही नहीं करेंगे तो कैसे पता चलेगा कि what we should do, हमें क्या कदम उठाना चाहिए। तो इसलिए ज़रूरी है। सिक्योरिटी ब्रीचेस की बात किया जाए तो यहाँ पे इवन साइबर क्राइम की वजह से इतना डैमेज आपका हो सकता है, डेटा आप कोट कर सकते हैं बहुत जगह में। साइबर सिक्योरिटी की इंपॉर्टेंट टॉपिक है जीएस पेपर थ्री के अंदर। तो लगभग dollar six trillion globally in 2021 इतना डैमेज कॉज किया है। So world third largest economy after after US और चाइना, यूएस चाइना के बाद मतलब इसको देख लिया जाए तो जितना डैमेज हुआ है वो थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी आपकी बन जाएगी। तो ये डेटा आप कई जगह पे यूज़ कर सकते हो। तो प्राइवेट फर्म्स हैं, गवर्नमेंट है, बहुत सारे हैं जो cyber attack cyber attacks की तरफ प्रोन है। रैंसम वेयर है, रैंसम वेयर के तहत क्या होगा कि कोई भी आपके कंप्यूटर में कोई भी वायरस चला गया, उसने सारी फाइल जो है इंपॉर्टेंट फाइल्स हैं वो फाइल्स आपका फाइल फाइल को ऐसा कंट्रोल ले लिया और फिर आपसे पैसे मांगे, मतलब बिटकॉइन और इन सब में, तभी वो आपसे कोड कोई शेयर करेगा, तभी आप उन फाइल का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो ये जो ransomware attack against nation wide gas pipeline 2021 US के यूएस के अंदर जो हुआ था, जिसमें आ, इसने लगभग ट्रांसपोर्टेशन अबाउट 45% और all all petrol and diesel consumed on the east coast. तो आप ये इमेजिन करो कि इस रैंसमवेयर अटैक की वजह से लगभग 45% जितने भी पेट्रोल डीजल कंज्यूम हो रहे थे ईस्ट कोस्ट में यूएस के, वो उसका ट्रांसपोर्टेशन आपका इम्पैक्ट हुआ था। तो कितना ज़्यादा इम्पैक्ट हो सकता है, इवन जो एडवांस्ड इकोनॉमीज़ हैं वहाँ भी देखने को मिल रहा था। अगर इंसिडेंट्स रिपोर्ट किए जाते हैं, इंडिया के केस में देखा जाए तो इंडिया का जो कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम है वो तुरंत अलर्ट जारी करेगा और दूसरे कई स्टेप्स लिए जा सकते हैं। जैसे एक फर्म को में अटैक किया गया तो दूसरे फर्म्स कैसे उससे बच सकते हैं, तो अपने साइबर सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए ये इंसिडेंट्स रिपोर्टिंग काफ़ी हेल्प रहेगी। लेकिन जो फर्म है वो भी बताने से डरती हैं। उनका सबसे बड़ा वही रीज़न आज आपका आ जाता है कि अगर वो सिक्योरिटी और प्राइवेसी बीच ब्रीच को हाईलाइट करेंगे, मतलब इंसिडेंट्स रिपोर्टिंग करेंगे जब भी अटैक होता है, तो उनका उनका जो रेपुटेशन है वो डाउन होगा।
ये ज़रूरी है। तो इसको रोकने के लिए क्या किया जा सकता है? मान लो कंपनीज हैं या फर्म्स हैं वो खुद से आगे से नहीं बता रही हैं, तो एक साइबर सिक्योरिटी ऑडिट कराना ज़रूरी है। अगर साइबर सिक्योरिटी ऑडिट किया जाता है तो इससे ये आइडिया लग जाता है कि जो साइबर सिक्योरिटी है उसके इंफ्रास्ट्रक्चर में जो रिक्वायर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर है वो सही है कि नहीं है, कहाँ पे हम इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, कहाँ पे और आगे बढ़ सकते हैं। तो पॉसिबल जो सॉल्यूशन है कि जो third party cyber security auditor होना चाहिए जो कि हमेशा साइबर सिक्योरिटी इंपैक्ट असेसमेंट को देखे, डिफरेंट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से नेशनल और स्टेट लेवल पे वो कदम उठाए। गवर्नमेंट ये इंश्योर करे कि जो पीरियोडिक सिक्योरिटी ऑडिट रिपोर्ट है वो पब्लिश हो प्राइवेट फर्म्स के द्वारा। प्राइवेट फर्म्स भी प्रॉपर तरीके से जो साइबर सिक्योरिटी ऑडिट है वो ज़रूर से कैरी आउट करे, और गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं स्टेट और नेशनल लेवल पे, वहाँ पे भी आपका जो cyber security cyber security audit है वो करना ज़रूरी बन जाता है। The ministry as a part of cyber security assurance initiative of the government of India to evaluate the and certify IT security products and protection profile has set up a common criteria testing laboratory and certification bodies across the world. तो जैसे ये कई सारी ऐसी स्कीम्स हैं, जैसे साइबर सिक्योरिटी एश्योरेंस इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, जिसके तहत जो IT security products हैं उनको सर्टिफाई करना, जैसे कई सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं उनको उनको सर्टिफाई करना कि ये जो प्रोडक्ट हैं ये प्रोडक्ट में ऐसा कोई साइबर थ्रेट नहीं है। तो ये कुछ ऐसी स्कीम्स हैं। तो ये स्कीम्स कैसे, जैसे कोई भी मान लो प्रोडक्ट है, IT product है, उसको आ, कई जैसे ये कॉमन क्राइटेरिया टेस्टिंग लेबोरेटरीज हैं या सर्टिफिकेशन बॉडीज़ हैं अक्रॉस the country, वहाँ पे इनको सर्टिफाई किया जाएगा ठीक है ये जो सिक्योरिटी प्रोडक्ट है इस सिक्योरिटी प्रोडक्ट से किसी भी तरीके का साइबर थ्रेट नहीं है, ये किया जाता है। तो ऐसी जो स्कीम्स हैं ये साइबर सिक्योरिटी ऑडिट्स और असेसमेंट की बात किया जाए वहाँ भी वहाँ भी फर्दर इंक्रीज़ किया जा सकता है। जैसे आईबीएम जो कंपनी है उसने एक बड़ा साइबर सिक्योरिटी कमांड सेंटर बनाया है बेंगलुरु के अंदर। सो दूसरे जो फर्म्स हैं वो भी ऐसा कर सकती हैं साइबर सिक्योरिटी के कंटेक्स्ट में, क्योंकि साइबर सिक्योरिटी एक मेजर थ्रेट है। एक बार साइबर कोई बड़ा अटैक हो जाता है तो फर्म्स का भी काफ़ी अधिक लॉस होता है। नेक्स्ट देखते हैं Russia placed in restricted cover list amid conflict ECGC। तो यहाँ पे government owned ECGC said it had modified the insurance cover category for Indian export to Russia. तो ये कुछ डेवलपमेंट्स आपके हुए हैं। तो यहाँ पे हमें देखना है कि बेसिकली ECGC क्या है। सो ई सी जी ECGC क्या है, ये इसे आ, इसे अगर बात किया जाए तो ये export credit guarantee corporation of India limited है। तो एक्सपोर्ट क्रेडिट प्रोवाइडर, जैसे कोई एक्सपोर्ट करता है उस एक्सपोर्ट में सर्टेन जो फाइनेंशियल सपोर्ट है वो आपका प्रोवाइड किया जाता है। तो यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंदर ही आपका आता है और ये लोकेटेड है मुंबई महाराष्ट्र के अंदर। तो credit insurance support Indian exporters को प्रोवाइड किया जाता है और मेनली जो सिविल सर्वेंट हैं, जो आईटीएस के द्वारा, I think Indian trade service जो कैडर है वहाँ से जो सेलेक्ट होते हैं, जैसे जो सिविल सर्विस एग्जाम है उसमें भी कई तरीके की सर्विसेज आपकी आती है। तो आईटीएस भी एक एग्ज़ाम है, मतलब एक कैटेगरी है, तो उसके जो ऑफिसर्स हैं वो इसका चेयरमैन आपका बनते हैं, ये ये भी ध्यान। अब इसके कई फंक्शंस हैं, जैसे credit credit risk insurance cover exporters को प्रोवाइड किया जाता है गुड्स और सर्विस के लिए। उसके बाद बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को गारंटी ऑफर करना, जिससे कि वो एक्सपोर्टर्स को है ना, to enable exporter to obtain better facility from them. Exporters exporters को बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन एक बेटर सपोर्ट प्रोवाइड किया जा सके। ओवरसीज़ का जो इन्वेस्टमेंट इंश्योरेंस है वो प्रोवाइड किया जा सके इंडियन कंपनीज़ को, जिससे कि वो आसानी से इन्वेस्ट कर सकें in the form of equity और लोन और एडवांसेस के माध्यम से। सो, ये कुछ आपके ECGC के, these are certain functions of ECGC। Next देखते हैं land protest over Deocha Pachami coal block. ये एक टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट बन जाता है, land protest over Deocha explainer series के अंदर है हिंदू के। लैंड प्रोटेस्ट की बात की जाए तो यहाँ पे land protest over Deocha Pachami coal block. अब देखो हमने कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ लिए, तो इसमें आपको ड्यूरेशन का ध्यान नहीं रखना है। देखो टॉपिक्स मैं आपको बता देता हूँ कि कई बार रहता है ना कि और भी देखो IPCC की रिपोर्ट पढ़ ली जितना हमें ज़रूरत है। अब इस पूरे आर्टिकल के अंदर हमें जो जानना था R2P क्या है और कई आर्टिकल्स हैं उसको देख लिया, ये आपका हो गया, ठीक है, उस ये समझ लिया। अब इसमें cyber attack के जो इंसिडेंट्स Reporting का कंसेप्ट है वो हमने डिस्कस कर लिया, आ, ये पूरा डिस्कस हो गया। अब इसमें एक जो इस आर्टिकल में ECGC का कंसेप्ट है, ECGC क्या है वो डिस्कस कर लिया। अब दूसरा टॉपिक हम लोग जा रहे हैं, that is land protest over Deocha Pachami coal block. अब देखो इसी ड्यूरेशन को if you want we can increase it to one hour, one point five hour और टू आवर्स, बट उतने में तो आप खुद भी पेपर देख सकते हो। यहाँ पे देखना ये है, ज़रूरी ये है कि टाइम थोड़ा सा देखना है कि किसी भी चीज़ को जब आप करते हो तो आपका कितना समय लग रहा है, that is again very very important. तो टाइम को आपको आपको ज़्यादा फोकस ये भी देखना है, और फिर जो चीज़ें आप पढ़ रहे हो उसमें हम लोग सारी चीज़ें जो है वो कवर भी कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये इशू आपको बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, land protest over Deocha Pachami coal block. तो ये ये जो कोल ब्लॉक है ये लोकेटेड है वेस्ट बंगाल में, किस डिस्ट्रिक्ट में किस बाजार में लोकेटेड है ये नहीं है। अब इसमें देखो इशू यही है कि देउचा पचामी जो कोल ब्लॉक है तो ये वेस्ट बंगाल का बहुत इंपॉर्टेंट एक प्रोजेक्ट है, लेकिन इसमें भी इशूज़ अराइज हो रहे हैं, खासतौर से लैंड एक्विजिशन को लेके काफ़ी सारे जो इशूज़ हैं वो आपके अराइज हो रहे हैं। तो स्टेट गवर्नमेंट प्लान कर रही है कि माइनिंग यहाँ पे शुरू किया जाए, तो Deocha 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 Pachami coal block है और इसे कंसीडर किया जाता है largest coal block in the country. लगभग इतना टन ऑफ कोल्स हैं इसमें, इतना cubic metre of basalt present है, तो ये काफ़ी, और इतने एरिया में ये स्प्रेड है, twelve point three one square kilometre का एरिया है, लगभग थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड एकड़ की एकड़ की लैंड है इसमें। तो ये ये जो कोल है one thousand one hundred ninety eight million tons of coal, one thousand four hundred million cubic metre of basalt इसमें प्रेजेंट है। लगभग बारह विलेजेस हैं इसमें, ट्वेल्व विलेजेस हैं in the project area with a population of twenty one thousand.
अब इसमें देखो कि आप जब माइनिंग एक्टिविटी करोगे, अब जो कोल है वो नीचे प्रेजेंट है, वहाँ पे घर बने हुए हैं, लगभग इक्कीस हज़ार लोग वहाँ रहते हैं, एस सी एस टी में शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब से वो आपका बिलोंग करते हैं। सो यहाँ पे क्या है कि अब उनके भी लाइवलीहुड है, that will also be impacted. लगभग thirty five thousand crore Bengal government project ये काफ़ी प्रोटेस्ट फेस कर रहा है। इस प्रोजेक्ट की कीमत अगर देखा जाए तो थर्टी फाइव थाउजेंड जो कि ह्यूज अमाउंट है, और सरकार भी चाहेगी ठीक है इस प्रोजेक्ट के माध्यम से हम थोड़ा पैसा भी कमा लेते हैं। सो गवर्नमेंट एक हज़ार एकड़ की जो लैंड है उसको तो ओन करती है, उसे फर्दर और जो एरिया है जैसे मे बी थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड एकड़ में से वन थाउजेंड को तो वो ओन करते हैं। अब उसमें भी तीन सौ एकड़ जो फॉरेस्ट लैंड है, अब और लैंड की अगर जो ज़रूरत है लैंड एक्विजिशन उसे करना पड़ेगा। माइनिंग एक्टिविटी अगर आप करते, सरकारी तंत्र अगर माइनिंग माइनिंग एक्टिविटी करेगा तो वो लैंड को सबसे पहले उसको एक्वायर करना पड़ेगा। लैंड को एक्वायर करने में जो प्रोटेस्ट है, वहाँ जो लोग रह रहे हैं, क्योंकि बारह गांव हैं और इक्कीस हज़ार लोग हैं, तो वहाँ पे सांथल ट्राइबल्स जो हैं वो भी प्रेजेंट है। अब उनका बहुत समय से रिलेशन, जैसे अगर आप देखोगे बहुत से जो जंगल में लोग रहते हैं, अब उन्हें हम कह सकते हैं जो भी ओपिनियन हम देना चाहें, लेकिन उनका बहुत अच्छा एक रिलेशन एग्जिस्ट करता है। लैंड से भी अच्छा रिलेशन है, फॉरेस्ट से भी अच्छा रिलेशन है, वाटर बॉडीज़ हैं उनसे एक बहुत अच्छा रिलेशन है, उसके साथ वो मेंटेन करके रख, र, रखना चाहते हैं, एक अच्छे रिश्ते को जो है वो मेंटेन करके रखना चाहते हैं, और उनकी लाइफ उसी पर निर्भर करती है। वो इमेजिन ही नहीं कर सकते, वो कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर में अपने आप को सर्वाइव ही नहीं कर सकते। ऐसे बहुत ही सेंसिटिव ट्राइब्स हैं, प्रेजेंट हैं ऐसी ऐसी जगहों में कि अगर आप उनको ऐसा, जैसे जिस तरीके से हम रह रहे हैं, अगर उनको ऐसे लेकर आ जाए तो वो वो जी नहीं पाएंगे। तो उनकी एक लाइफ है जो कि अटैच्ड है उस उस पूरे फॉरेस्ट एरिया के से। तो अब आप कैसे उस चीज़ को कन्विंस हम कर सकते हैं, ये एक चैलेंज है। मतलब इसमें दोनों तरीके के चैलेंजेस हैं। एक तरफ उनके राइट्स हैं, उनकी लाइवलीहुड है, उनकी लाइफ है जो कि संवैधानिक राइट्स भी उनको प्रोवाइड करता है, और एक तरफ इकोनॉमिक एंगल है, क्योंकि वो जो कोल ब्लॉक है वो उसी जगह हो सकता है। कोल ब्लॉक तो ऐसा नहीं है कि वो कहीं और शिफ्ट हो जाए या फिर इस तरीके से तो है नहीं, तो वो भी ज़रूरत है। इकोनॉमी वर्सेस ये एक कल्चरल आस्पेक्ट है, या जो आप कह सकते हैं फॉरेस्ट और एसोसिएटेड कल्चर है, ये हमेशा से डिबेट आपका चलता है। तो यहाँ पे इवन काफ़ी अधिक पैकेज भी बढ़ाया गया, जैसे लगभग अराउंड थर्टीन लाख पर बीघा इतना ज़मीन का प्राइस प्रोवाइड करना। इवन ये भी कहा गया कि जो मार्केट रेट है उससे दो गुना हम प्रोवाइड करेंगे। जो घर बना हुआ है उसमें भी थोड़ा सा पैसे का इंक्रीज़ किया गया, increase from six hundred square foot to seven hundred square feet come compensation जो है बिल्ट अप हाउसेस को प्रोवाइड करना है, पाँच लाख पर फैमिली से सात लाख को इसको बढ़ा दिया गया। तो ये कंपनसेशन भी प्रोवाइड करने की बात की गई कि हम कंपनसेशन जो है वो प्रोवाइड करेंगे। आ, लेकिन अब वो देखो मनी हर चीज़ कैसे बाय कर सकती, मतलब कर सकती है। जैसे सिंपल सी बात है, अगर टाइगर है, टाइगर को एक हैबिटेट के अंदर एक रहने का है, तो टाइगर क्यों हैबिटेट के अंदर रहता है? टाइगर इसलिए हैबिटेट के अंदर रहता है कि उसका पूरा एक पूरा एक जो सिस्टम है, मेटाबॉलिज्म भी अगर आप देखो, या उसका रहने का जो तरीका है, या जो डिपेंडेंसी है, जो एसोसिएशंस है, सारी चीज़ें हैं वो उस फॉरेस्ट एरिया से रिलेटेड। अब आ, अगर आपने उसको उठा के कहीं और लेकर चले गए तो वो सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा, सिंपल सी बात है। तो ये क्या है कि कोई भी लिविंग सिस्टम, अब हमने जैसे धीरे धीरे बहुत सारे लोगों ने अपने आप को अडाप्ट कर लिया, अर्बनाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन, वेस्टर्नाइजेशन, जो भी आप कह सकते हो उसकी वजह से, लेकिन बहुत सारे कैटेगरी के लोग हैं जो कि अभी भी अपना जो एसोसिएशन है फॉरेस्ट के साथ वो मेंटेन करके रखना चाहते हैं। अब उसको हम रेस्पेक्ट कर आ, करें या क्या करें वो अलग चीज़ है, लेकिन ये देखना ज़रूरी है कि कैसे, क्योंकि एक संवैधानिक राइट्स भी सब कैरी करते हैं, तो उस राइट्स को हम कैसे रेस्पेक्ट करें, क्योंकि जब जब डिलेमा होता है, जहाँ पे कन्फ्लिक्ट होता है, वहीं पे प्रोटेक्शन ज़्यादा मैटर करता है। जहाँ पे चीज़ें नॉर्मल है वहाँ तो सब अपने आप ही हो जाएगा। तो अब इसमें क्या स्टेप लेते हैं गवर्नमेंट्स के द्वारा वो देखते हैं। नेक्स्ट देखो, ये एक्सप्लेनर सीरीज़ के अंदर ये हिंदू का ही है, ठीक है। तो controversy around the dollar five hundred million MCC grant to Nepal. तो MCC का ये टॉपिक है जिसे Millennium Challenge Corporation पैक्ट आपका है, कॉम्पैक्ट जिसे हम कहते हैं, जो कि नेपाल और यूएस के बीच में साइन भी किया था। तो इसमें काफ़ी प्रोटेस्ट आपका चल रहा है पूरे के पूरे नेपाल के अंदर। तो इस इशू को समझते हैं, आईआर का टॉपिक बन गया। इंडिया और नेबरहुड के कंटेक्स्ट में भी जो प्रश्न है वो इसमें आपका फ्रेम चाहिए, ठीक है, वो फ्रेम आपका बन सकता है, क्वेश्चन बन सकता है। तो फरवरी 27 को नेपाल का जो पार्लियामेंट है उसने अप्रूव किया Millennium Challenge Corporation Nepal compact, इसको किया है। सो डॉलर 500 मिलियन का ग्रांट है यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ से इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन और रोड डेवलपमेंट के लिए वो प्रोवाइड किया जाएगा। 500 मिलियन ग्रांट का, डॉलर 500 मिलियन का ग्रांट है under Millennium Challenge Corporation Nepal compact. तो MCC ये किसके अंदर है आपको याद रखना, it's not UN, United Nation नहीं, यूएस है। अब यूएस इतना ग्रांट प्रोवाइड करेगा किसके लिए? इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन और रोड डेवलपमेंट के लिए। अब ये चीज़ चाइना को भी नाराज़ कर सकती है, तो यहाँ पे इसलिए क्योंकि वो इतना क्लोज है, नेपाल तो बहुत क्लोज है चाइना के, तो एक टेंशन उसको भी आ सकती है कि इकोनॉमिक के नाम पे अपना प्रेजेंस बढ़ा देंगे, वही डर वाली बात है। सो ये जो ग्रांट है it was ratified, ये रेटिफाई किया गया है। और ये जो डिक्लेरेशन है, as per this declaration states कि जो जो यूएस का ग्रांट है ये इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी का हिस्सा नहीं है। और देखो इसमें ध्यान से रखना, दो पॉइंट्स हैं जो कंट्रोवर्सी के दो पॉइंट्स हैं। एक तो कॉम्पैक्ट, ये जो कॉम्पैक्ट है नेपाल और यूएस के बीच, यूएस भी यहाँ पे जो मिलेनियम चैलेंज कॉरपोरेशन है इसका और नेपाल के बीच में, इसमें क्या कहा कि हम आपको इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन की जो प्रोजेक्ट्स हैं और जो रोड डेवलपमेंट है उसके लिए पैसा देंगे। कितना पैसा देंगे? डॉलर फाइव हंड्रेड मिलियन पैसा हम आपको प्रोवाइड करेंगे। अब इसमें देखो एक डर क्या है, डर ये है कि देखो इंडिया इंडो पैसिफिक जो स्ट्रेटजी है उसका हिस्सा ये ना हो। इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी जैसे क्वाड है, क्वाड के कई ऑब्जेक्टिव्स हैं, तो इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी का जो ये हिस्सा ना हो, ऐसा है कि यूएस का ग्रांट जो है कहीं इसका हिस्सा ना हो, ये डर है। लेकिन इसमें साफ साफ कहा कि इसका हिस्सा नहीं है। दूसरा, इसमें ये भी कई पॉइंट्स जो हाईलाइट किए गए हैं कि जो भी स्टाफ है, जो भी इसमें वर्क करेगा वो नेपाल के लॉस के अंदर नहीं आएगा। तो यहाँ पे नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन इसके अबव होना चाहिए। तो दो चीज़ें इसमें हाईलाइट की जा रही हैं, लेकिन डर डर अलग, इसका अपोजिट है। अब मतलब डिक्लेरेशन में स्टेट किया गया कि इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी का हिस्सा नहीं है। दूसरा, ये नेपाल कॉन्स्टिट्यूशन हमेशा से ऊपर रहेगा जो भी एग्रीमेंट के प्रोविज़न है उनसे। लेकिन जो प्रोटेस्ट चल रहा है वो इसका अपोजिट सोचता है कि ये इंडो पैसिफिक इसका स्ट्रेटजी है और ये नेपाल कॉन्स्टिट्यूशन को ओवरकम कर देगा, ऐसा आपका मेंशन है। तो ये एक तरीके से मात्र एक इकोनॉमिक असिस्टेंस है, ये हाईलाइट किया। पॉलिटिकल पार्टी और सिविल सोसाइटीज़ इस बारे में डिवाइडेड है। अब देखो, जो भी अब कम्युनिज्म की जो आइडियोलॉजी है वो फॉलो नेपाल में भी बहुत होती है, और वहाँ पे जो भी चाइना के द्वारा जो सपोर्ट होगा कई सारे सेक्शंस को, तो वो प्रोटेस्ट कंटिन्यूस बेसिस पे इस इशू में करेंगे। अब what is Millennium Challenge Corporation, तो MCC शॉर्ट में कहते हैं। तो ये एक independent US foreign aid agency है, ये 2004 के अंदर स्टैब्लिश किया था। ऐसा नहीं कि इसका जो स्टैब्लिशमेंट है वो आ, आपका इंडो पैसिफिक, क्योंकि इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी तो अभी डेवलप हुई है, इंडो पैसिफिक जो रीजन है इसको कंसिडरेशन एज अ ब्लॉक के रूप में अभी हमने करना स्टार्ट किया, बट ये MCC 2004 से आपका एग्जिस्ट करती है, 2004 से। और ये ये क्या है, फॉरेन एड एजेंसी है। कई कंट्रीज़ को जैसे इकोनॉमिक ग्रोथ को वो प्रमोट करने के लिए, गरीबी ख़त्म करने के लिए, उनके इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रेंथन करने के लिए, जो ऐसी कंट्रीज़ हैं जैसे लोअर इनकम कंट्रीज़ हैं, उनको उनको ये ग्रांट प्रोवाइड करना, ये एक आपका है। सो, जो current official definition of the aid MCC जो है बेसिकली प्रपोज किया गया था जॉर्ज डब्ल्यू बुश के द्वारा, जॉर्ज बुश एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा 9/11 अटैक के द्वारा। तो ये था, जैसे माना गया कि इस तरीके की एक्टिविटीज़ में ऐसी जगह पे ज़्यादा देखने को मिलता है जहाँ पे गरीबी अधिक है, तो इसको रोकने के लिए क्या स्टेप लिया जाए। तो यहाँ पे गरीबी को ख़त्म करने के लिए, ग्लोबल पॉवर्टी को ख़त्म करने के लिए, इंटरनेशनल टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि ये कहा गया कि गरीबी टेररिज्म से लिंक्ड है, तब ये चीज़ MCC आपका प्रपोज किया गया कि ये कैसे हम गरीबी को ख़त्म करें, पॉवर्टी को एंड करें, क्योंकि पॉवर्टी को और टेररिज्म को लिंक किया गया। तो पॉवर्टी और टेररिज्म को लिंक करके फिर इसको कैसे ख़त्म किया, तो तब ये आपका MCC को प्रपोज किया गया था। तो ये कंट्रीज़ को सेलेक्ट करती है, एक सिलेक्शन प्रोसेस है, कंट्री के परफॉर्मेंस को देखती है, कई सारे कुछ इंडिकेटर्स दिए हैं उसके माध्यम से, तभी, क्योंकि उन इंडिकेटर्स के बेसिस में ऐसा देखा जाता है कि ऐसा बहुत करप्ट इंटर इंटर मतलब करप्ट तो नहीं है, बहुत ज़्यादा ऐसा तो नहीं है। तो वहाँ पे यह है कि जो भी जो भी आपका पैसा दिया जाए उसको प्रॉपरली यूज़ किया जाए। तो ये जो है फाइव ईयर ग्रांट आपका रहता है, और ये जो ग्रांट है ये क्रॉस बॉर्डर इकोनॉमिक इंटीग्रेशन को भी प्रमोट करता है, और ये we can say smaller grant aimed at policy reforms ये नेपाल को ऑफर भी किया गया था और नेपाल जो है नेपाल को ऑफर भी किया गया था in the form of compact. और जो MCC है इसमें लगभग has so far approved about thirty seven compact, उन 29 कंट्रीज़ के साथ इसने thirty seven compact already provide किया है, जिसमें डॉलर थर्टीन बिलियन प्रोवाइड किया जा रहा है एज अ ग्रांट के रूप में, ग्रांट के रूप में। अब यहाँ पे जो MCC नेपाल compact की बात किया जाए तो यहाँ पे 2014 में आ, कई मीटिंग्स आपकी हुई, कई इंडिकेटर्स को देखते हुए फिर ये जो एग्रीमेंट है 2017 को आपका साइन किया गया। और इस compact के अंदर जो यूएस गवर्नमेंट है MCC के माध्यम से लगभग डॉलर फाइव हंड्रेड मिलियन ये नेपाल को प्रोवाइड करेगी। नेपाल में जो एनर्जी ट्रांसमिशन का प्रोजेक्ट है उसको डेवलप करने में, रोड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है उसको प्रोवाइड करने के लिए, और लगभग डॉलर वन थर्टी मिलियन है ना, इतना आप कह सकते हैं कि with the latter also chipping in dollar one thirty million from its exchequer, मतलब 500 मिलियन आपका इस प्रोजेक्ट के तहत MCC के तहत लगेगा और 130 मिलियन डॉलर आपका नेपाल भी प्रोवाइड करेगा। सो ये जो compact है इसके अकॉर्डिंग एनर्जी प्रोजेक्ट का एम यही है, power generation, economic growth Nepal के अंदर लेकर आना, किस तरीके से क्रॉस बॉर्डर जो इलेक्ट्रिसिटी ट्रेड है इंडिया के साथ वो किया जा सके। अगर आप इस पॉइंट को देखो कि इंडिया और नेपाल हाइड्रो डिप्लोमेसी में बहुत सही है, मतलब काफ़ी अधिक जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस भी भूटान के अंदर होता है वो हमें इंडिया इंडिया को प्रोवाइड करता है, उससे वो अपना पैसा कमाता है। नेपाल के साथ ऐसा नहीं है, नेपाल के साथ कई इश्यूज़ हैं जिससे कि एक आ, मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी वो प्रोड्यूस कर सकता है, क्योंकि उसकी टोपोग्राफी इस तरीके से है, तो जो इलेक्ट्रिसिटी वो प्रोड्यूस कर सकता है उसको हमें बेच सकता है, बट वो ऐसा करता नहीं है। तो कैसे क्रॉस बॉर्डर इलेक्ट्रिसिटी ट्रेड किया जाए, तो इसमें ये प्रोजेक्ट भी काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा। फिर ये जो बिल है ये फॉर्मली एक्सेप्ट और रेटिफाई करना पड़ेगा, तो जो कि अभी किया गया है। यूएस और नेपाल गवर्नमेंट ने इस चीज़ को हाईलाइट भी किया है कि ये एक एक तरीके से ग्रांट के रूप में ही है और इसमें कोई ऐसी कंडीशंस नहीं है, ना ही कोई रिपेमेंट और इंटरेस्ट पेमेंट की ज़रूरत है। मतलब जैसे चाइना के द्वारा कोई भी पैसा देता है तो उसमें इंटरेस्ट भी लग जाता है, फिर इंटरेस्ट पे नहीं करता जाता तो इंटरेस्ट बढ़ता जाता बढ़ता जाता, फिर वो कुछ ना कुछ ले लेगा कि इसको हमें लीज में दे दो, इस तरह। तो ये इस प्रकार का ग्रांट नहीं है। तो यहाँ पे ना ही कोई ऐसी कोई कंडीशन लगी हुई है, ना कोई रिपेमेंट इंटरेस्ट पेमेंट है, ऐसा भी इसमें हाईलाइट किया गया। दूसरा ये कहा गया है कि जो सेक्शन 7.1 है एग्रीमेंट का, इसके अकॉर्डिंग कि it it will prevail over the domestic law of the Nepal and section 6.8 grant immunity to MCC staffs in all courts and tribunal. तो जो भी MCC के स्टाफ होगा उन, उन पर कोई भी कोर्ट या ट्रिब्यूनल नेपाल का उसमें लागू नहीं होगा। इसी वजह से प्रोटेस्ट का भी यही एक बड़ा रीज़न है। अब डिस्प्यूट क्या है कि जो जो कई पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो अलग अलग तरीके से इसको ले रही हैं, कह रही हैं कि इससे हम कहीं ना कहीं अपनी सोवेनिटी को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, ये यूएस का इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी का हिस्सा है, क्योंकि ये चाइना इस आर्गूमेंट को पुश भी कर रहा होगा। और दूसरा ये भी कहा जा रहा है कि चाइना का जो one belt one road initiative है, जिसके माध्यम से वो नेपाल को भी उसका हिस्सा बना के और फिर इंक्रीज़ करने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे क्या है, अमेरिका, अमेरिका जो है अपने ये ग्रांट प्रोवाइड करके और एक जो इन्फ्लुएंस है नेपाल, नेपाल के अंदर चाइना को, उसको काउंटर करना। अब जैसे यूक्रेन के अंदर क्या हुआ, रशिया को तो फियर ही तो था कि नाटो का प्रेजेंस है, मान लो अब चाइना नेपाल में आके बैठ जाए या जो है भूटान में बैठ जाए या फिर जाके बांग्लादेश में बैठ जाए, तो इंडिया के भी कंसर्न बहुत अधिक आपके रहेंगे। तो ये सब चीज़ें, ये, ये भी एक पॉइंट आपका आता है कि इंडिया क्या लेगा, बट इंडिया ऐसा नहीं करेगा क्योंकि हमारा एक जो थिंकिंग है वो अलग है कि कहीं पे जाके ऐसा, क्योंकि मालदीव्स में तो जो सरकार बैठी हुई थी, पिछली जो सरकार बैठी तो पूरा चाइना, चाइना के द्वारा ही आप कह सकते थे कि काफ़ी सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे थे, लेकिन उसको हमने अलग तरीके से टैकल किया। तो ये एक तरीका होता है, मतलब ऐसे आप किसी देश में अटैक नहीं कर सकते, ये एक सोल्यूशन कभी भी नहीं हो सकता है कि जाके किसी देश में आपने अटैक कर दिया। अब उसको किसी भी एंगल से आप जस्टिफाई करने की बात करें, लेकिन यहाँ पे मान लो डिफरेंसेस भी हैं तो डिफरेंसेस को डायलॉग के माध्यम से ही रिजॉल्व किया जा सकता है। अभी अटैक ऐसे करने लग गए एक दूसरे के ऊपर तो फिर कैसे कंट्रीज कैसे बचेंगी, सोचने वाली बात। नेक्स्ट देखते हैं कि टर्म है that is Finlandisation. ये भी एक्सप्लेनर सीरीज में ये कीवर्ड है, that is Finlandisation. ये टर्म का मतलब हमें पता होना चाहिए। तो ये क्या है कि Finlandisation का मतलब होता है कि जो स्मॉलर पावर है ये अपने आप को लार्जर पावर के ला, लार्जर पावर के आपका झुका के रखती है। मतलब मतलब आप ये मानो कि बड़ी जो पावर्स है उनकी सारी बातें आप मानो, आपको आपको लगेगा कि वो जो बोलेंगे ठीक है वो आप मान, जो भी छोटी पावर्स है वो उसको मान ले। अब इसकी वजह से क्या है कि जो स्मॉलर पावर्स है या जो स्मॉलर कंट्रीज है उनको ये रहेगा कि ठीक है हम अपना इंडिपेंडेंस बेसिकली मेंटेन कर रहे हैं, बट असल में क्या है हर बात जो लार्ज पावर है की है वो स्मॉल पावर को मानना पड़ रहा है। तो ये जो इस प्रकार का अप्रोच है इसके लिए जो टर्म यूज़ किया गया है वो है Finlandisation. ठीक है, ये जो टर्म यूज़ किया गया है that is Finlandisation. अगर आप सेशन लाइव देखना है तो आप लाइक बटन प्रेस कर सकते हैं। But one needs to be careful when applying the same principle to other countries. तो ये जो Finlandisation है ये can be traced back to the cold war. और फिनलैंड की बात किया जाए उसने नाटो को ज्वाइन नहीं किया और there was no interference from Moscow due to जो फिनलैंड और सोवियत ट्रीटी थी 1948 की। रिलेशन जो है दोनों नेशंस के बीच में टर्न थोड़ा ख़राब हो गया था, फिर एक नाइट फ्रॉस्ट क्राइसिस हुआ था इस इस सारी चीज़ें में। बट देखो ये कहानी पूरी दी हुई है फिनलैंड सोवियत यूनियन इनके रिश्तों के बारे में, बट आपको ये टर्म का मतलब पता होना चाहिए, that is what basically is Finlandisation. Finlandisation का क्या मतलब है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। तो आप अनअकैडमी मुझसे जुड़ सकते हैं, यूज़ the this like इस कोर्स का हिस्सा बन सकते हैं। और एक कोर्स और भी अभी आ रहा है बिपिन चंद्रा के ऊपर।
ठीक है, ये ध्यान में रखना है। कल हमने इंट्रोडक्शन टू इंडियन आर्ट्स की जो एनसीईआरटी उसके पांच चैप्टर यूट्यूब के अंदर कवर किए थे, तो अगर आपने नहीं देखा तो देख लेना, इसी सेशन इसी नीचे में जाके आपको मिल जाएगा, तो आप उसको देख सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही। I hope ये सेशन हेल्पफुल रहा होगा। इस सेशन का पीडीएफ आपको मिल जाएगा प्रॉपर, थोड़ा लेट मिलता है बट वो मिल जाएगा प्रॉपर तरीके से, जो पीडीएफ है तो उसको आप देख सकते हो और फिर अपना प्रिंट आउट या जो भी है वो आप ले सकते हो। पर नोट्स बनाने की हैबिट ज़रूर से बनाना। नोट्स जब भी बनाओ तो नोट्स आपके सब्जेक्ट वाइज होने चाहिए, डेट वाइज नहीं होना चाहिए। जो आईआर का टॉपिक उसको आईआर के अंदर लिखो, जो इकोनॉमी का टॉपिक इकोनॉमी के अंदर लिखो, ऐसा डेट वाइज नोट्स नहीं बनाना है, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, thank you.